इस वीडियो में आप सभी से मैं दिल से माफ़ी मांगना चाहता हूं because कि आज के दिन में सुबह में जो मैंने वीडियो पोस्ट किया था सत्रह सौ सड़सठ बिहार अमीन के रिगार्डिंग, दरअसल उस पर जो मैंने कोर्ट अपडेट दिया था, जिस जो केस अपडेट दिया था आप सभी को, वह दरअसल किसी और पोस्ट के लिए। जी हाँ दोस्तों, राजस्व भूमि सुधार विभाग में आए संविदा पोस्ट वालों के लिए वह केस था, ठीक है। लेकिन क्या हुआ था कि थोड़ा सा सोर्स की भी कमी थी, जानकारी की भी कमी थी, और आप लोग का भी लगातार जो है इस वीडियो पे सत्रह सौ सड़सठ बिहार अमीन के वीडियो पे लगातार आप लोग का एक क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि सर सुनने में आया है कि सत्रह सौ सड़सठ अमीन पे केस हो गया है, किसी ने केस कर दिया है, ठीक है। तो उस रिगार्डिंग उस रिगार्डिंग भी मुझे लगा कि नहीं सत्रह सौ सड़सठ अमीन पे ही वह केस हो सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। चलिए ऑफिशियल आप अपडेट आप सभी को दे देते हैं कि इस पोस्ट के लिए अभी तक यह ऐसा मुझे कोई जानकारी नहीं मिला है कि सत्रह सौ सड़सठ बिहार अमीन पे ही केस हुआ है। अभी जो फिलहाल अपडेट आ रहा है वह किसी और पोस्ट के लिए आ रहा है और उस पोस्ट वाले को भी कोई दिक्कत नहीं है इस केस से। तो चलिए अपडेट देते हैं। जी हाँ दोस्तों, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं in the high court of judicature at Patna. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आपको अपडेट दे रहे हैं, यह उनतीस का अपडेट है, उनतीस छः दो हज़ार इक्कीस का ही अपडेट है। और आज के पेपर में ऐसा जो है अपडेट आया था कि केट जो है कि इस पर कोर्ट में यह केस चला गया है। मामला बता दें कि ये सत्रह सौ सड़सठ अमीन का नहीं है, यह स्पेशल सर्वे अमीन का है। जी हाँ दोस्तों, SSA का है, जो कि फ़िलहाल संविदा पे बहाल किया गया है। मतलब इस पे उन जो रिजेक्टेड लिस्ट में थे कैंडिडेट, जो इनका नाम है आशीष प्रकाश, उनका यह कहना था कि उनसे अधिक, उनसे कम नंबर वालों को जो है कि मेरिट लिस्ट बना और उनका उनसे ज़्यादा नंबर होने की वजह से भी रिजेक्ट लिस्ट में है। तो बता दें साफ साफ तौर पे एक बार और आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा कि यह सत्रह सौ सड़सठ अमीन वालों के लिए नहीं है, ठीक है, यह सत्रह सौ सड़सठ अमीन वाले के लिए नहीं है, यह है SSA यानी कि राजस्व भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत जो स्पेशल सर्वे अमीन का पोस्ट है उस पर यह केस किया गया है। और इस पोस्ट वाले जो वेटिंग कैंडिडेट है उनको भी इस केस से कोई लेना देना नहीं है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला, कोई इशू नहीं होने वाला है, because कि स्टे नहीं लगा है, वेरिफिकेशन चल रहा है। जो भी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में शामिल थे जिनका चयन हो चुका है उनका जो है इस पर वेरिफिकेशन होने वाला, फिर से वेरिफिकेशन होगा और जो भी इलीगल तरीके से उसमें प्रवेश पाए होंगे, ज्वाइन किए होंगे, उनको बाहर का रास्ता बाद में दिखाया जाएगा। ये तो बाद का जो है प्रक्रिया है, अभी का प्रक्रिया यही है। आदेश मिला है कोर्ट के द्वारा कि जितने भी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में शामिल हुए हैं, चयनित हुए हैं, उनका वेरिफिकेशन शुरू हो चुका है, ठीक है। तो बता दो एक बार और कि आप सभी को सत्रह सौ सड़सठ अमीन वाले पे केस नहीं हुआ है और इस पर अभी कोई अपडेट मुझे नहीं मिला है केस के रिगार्डिंग। जो आज का अपडेट मिल रहा था वह स्पेशल सर्वे अमीन का केस का अपडेट था, ठीक है। आपको उम्मीद करते हैं कि यहाँ से कंठस्थ हो गया होगा, देख सकते हैं, ठीक है। चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। धन्यवाद।